Hello friends, welcome to our channel Gyan Ganga Ayurveda classes में आज हम लोग बात करने वाले हैं Tasyashiteeyadhyaya के अंतर्गत षट Ritucharya के अंतर्गत हम लोग पढ़ रहे हैं बसंत Ritucharya. आज हम लोग बसंत ऋतु के बारे में पढ़ेंगे कि बसंत ऋतु में किस तरह के हम लोग को रहन सहन होना चाहिए, किस तरह का आहार सेवन करना चाहिए, किस तरह का विहार सेवन करना चाहिए, क्या कर्म करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इससे रिलेटेड हम लोग पूरा क्लियर कट कर लेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं बसंत ऋतु। बसंत ऋतु का नाम लेते ही हमारे दिमाग में आता है स्प्रिंग सीजन, अर्थात स्प्रिंग सीजन इसको हम बोलते हैं गुलाबी, गुलाबी ऋतु इसको बोलते हैं। सिंपली हम कहें गुलाबी ऋतु है, स्प्रिंग सीजन है, गुलाबी ऋतु है। और बसंत के जो पर्याय हैं, बसंत ऋतु का पर्याय क्या है? कुसुमागमे, याद रखिएगा कुसुमागमे अर्थात कुसुम आगम। कुसुम मतलब होता है पुष्प, तो आगम मतलब खिलना, पुष्प का खिलना। जैसे कहते हैं ना सरसों का पुष्प, सरसों के जो पीले पीले फूल होते हैं खेतों में लहलाते हैं, ये बसंत ऋतु में होते हैं। तो सरसों के पुष्प याद रखिएगा, वो आपका बसंत ऋतु को याद दिलाएगा। सरसों का जो पुष्प होता है खेतों में पूरा पूरा लहलाता है, वो बसंत ऋतु को याद दिलाएगा, कुसुमागमे कहते हैं। अब हम लोग यहाँ पर शुरुआत करते हैं कि किस तरह से यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पर अग्नि की स्थिति। हम लोग क्या देखेंगे? जठराग्नि, जठराग्नि, क्योंकि इसी जठराग्नि के बेसिस पे पूरा का पूरा हम लोग का ये पूरा जो ऋतु है एक्सप्लेन हुआ है। तो इससे पहले हम लोगों ने हेमंत और शिशिर ऋतु देखा था। हेमंत और शिशिर ऋतु में जठराग्नि क्या थी? तीव्र थी। जठराग्नि उस दोनों ऋतु में क्या थी? तीव्र थी। तो जो भी खाते पीते थे खूब पचा देता था, किसी रोग व्याधि का नाम ही नहीं आया था। तो इस तरह की बातें कही गई है। लेकिन यहीं से थोड़ा सा यहाँ पर ये होता है कि जब शिशिर ऋतु मतलब शीत की ऋतु या ठंडक ऋतु बीत जाने के बाद जब बसंत ऋतु आती है तो देखेंगे यहाँ पर हम लोगों ने किस तरह से देखा था। सबसे पहली ऋतु हेमंत वर्णन किया था। हेमंत के बाद हेमंत के बाद शिशिर ऋतु का वर्णन किया था। शिशिर के बाद बसंत आया। पहले नंबर पे हेमंत, दूसरे पे शिशिर, तीसरे पे बसंत। तो हम लोग बात करते हैं बसंत के बारे में। तो यहाँ पर बसंत की बात करते हैं। बसंत ऋतु में जो जठराग्नि होती है मंद पड़ जाती है। ध्यान दीजिएगा, यही पॉइंट है। जठराग्नि मंद हो जाती है, जठराग्नि मंद हो जाती है, मंद पड़ जाती है। मंद क्यों होती है ये जान लेंगे तो पूरा पूरा आपको बसंत Ritucharya समझ में आ गई। बसंत Ritucharya को समझना हो या किसी ऋतु को समझना हो, उसकी जठराग्नि का विशेष ध्यान रखेंगे। हेमंत और शिशिर ऋतु में जठराग्नि तीव्र थी, जो भी खाते पीते थे सब पचा डालता था। किस तरह का आहार, गुरु आहार द्रव्य खाते थे, दूध रबड़ी मलाई इत्यादि खाते थे, सबको पचा देता था। बोला गया था लघु आहार नहीं खाना है, नहीं तो क्या होगा, वात का प्रकोप हो जाएगा। अब आता है ठंडी से थोड़ी सी, देखेंगे जब शिशिर के बाद, शिशिर के बाद जब बसंत में आते हैं तो यहाँ पर देखेंगे सूर्य उत्तरायण होता है, अर्थात दक्षिण आदान काल होता है। तो यहाँ पर टेम्परेचर, सूर्य थोड़ा सा बलवान होता है, सूर्य का जो तापमान थोड़ा सा बढ़ता है। तो होगा क्या, चरक ने क्या बोला है इसके बारे में बात करते हैं कि चरक ने बोला है कि हेमंत ऋतु में संचित हुआ कफ, हेमंत ऋतु में संचित हुआ कफ, जो कफ है हेमंत ऋतु में संचित हुआ था, वो क्या होगा, सूर्य की किरणों से प्रेरित होकर, इस पर किसका एक्शन होगा, इस पर किसका एक्शन होगा, सूर्य की किरणों का एक्शन होगा। सूर्य की किरणें एक्शन करेंगी मतलब तापमान बढ़ गया, टेम्परेचर क्या हो रहा है, थोड़ा थोड़ा बढ़ गया, तो टेम्परेचर बढ़ेगा, जो संचित हुआ कफ था। तो देखेंगे यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि जो हेमंत ऋतु में यहाँ पर क्या होता है, कफ, कफ जमा होता है, ठीक है ना, कफ का संचय होता है। कफ का संचय ही हेमंत ऋतु में था क्योंकि बहुत ठंड पड़ती है। और शिशिर ऋतु, हेमंत ऋतु में कफ संचय हुआ, फिर हेमंत से जब शिशिर में आते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा टेम्परेचर पहले की तुलना में बढ़ा है। बढ़ने की वजह से जैसे मान लीजिए कोई घी है, घृत है, घृत कटोरे में है, अगर उसको हल्का सा टेम्परेचर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, हल्का सा ढीला हो जाता है, बट बहता नहीं है, वो अभी हल्का सा ढीला होता है। शिशिर ऋतु में, जो हेमंत ऋतु में जमा हुआ घी था, हेमंत ऋतु में जमा हुआ घी था, हम एग्जाम्पल बता रहे हैं, समझ लीजिए कि हेमंत ऋतु में जो जमा हुआ घी था, शिशिर ऋतु में थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ने की वजह से हल्का सा ढीला जाता है। लेकिन जब बसंत ऋतु में आते हैं तो यहाँ टेम्परेचर और बढ़ जाता है, तो वो बिल्कुल फैल जाता है, द्रव रूप में हो जाएगा, द्रव रूप में हो जाएगा। तब उसी से संबंधित हम बात कर रहे हैं। तो चरक ने बोला है कि हेमंत ऋतु में संचित हुआ कफ सूर्य की किरणों से प्रेरित होकर, सूर्य की किरणों मतलब तापमान बढ़ता है तो सूर्य की किरणों से प्रेरित होकर अर्थात द्रवीभूत होकर, प्रेरित होकर मतलब द्रवीभूत होकर जठराग्नि को मंद कर देगा। तो ये कफ क्या हो जाएगा, कफ जो है ढीला हो जाएगा, ढीला हो जाएगा अर्थात लिक्विड हो जाएगा, कफ लिक्विड हो जाएगा। तो क्या करेगा, ये जठराग्नि को मंद कर देगा, जठराग्नि को मंद कर देगा, ठीक है ना। जब जठराग्नि मंद हो जाएंगी, अतः अनेक, अब जठराग्नि मंद हो गई, फिर भी अगर आप, अगर जठराग्नि मंद हो गई और आप, आपने फिर भी अगर खाने पीने का ध्यान नहीं दिया, आप गुरु आहार द्रव्यों का सेवन करते ही रहे, तो क्या होगा? अगर आपने ध्यान नहीं दिया खान पान का तो क्या होगा? अनेक प्रकार के रोग होंगे, अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न होंगे। रोग अर्थात व्याधि, अनेक प्रकार की व्याधि या रोग उत्पन्न होते हैं। अब बात है कि अब इस ऋतु में ये जो कफ ढीला हुआ है तो उस कफ को निकालने के लिए, क्योंकि क्या है कि अगर ये तो ऐसा होगा ना कि आप गलती से भी अगर भारी चीज़ें खा लोगे तो ये पचेगा नहीं, पचेगा नहीं तो रोग उत्पन्न होगा, अपच उत्पन्न होगी। तो अब यहाँ पर उपाय भी बताया गया है कि जो संचित कफ था, संचित कफ, संचित कफ जो जिसको हम लोग बाद में सूर्य की किरणों से ढीला हो गया था, ठीक है ना, ढीला हो गया था या लिक्विड हो गया था, ठीक है ना, लिक्विड होने से पहले ही चरक ने बोला है कि संचित कफ को शरीर से निकाल अगर देंगे तो क्या होगा। तो उसके लिए उन्होंने प्रोसेस बताया है कि इसीलिए इस ऋतु में, बसंत ऋतु में पंचकर्म, बमन कर्म का विधान बोला है। बमन कर्म का पंचकर्म, बमन कर्म अर्थात बमन कर्म जो कि पंचकर्म के अंतर्गत आता है, पंचकर्म के अंतर्गत आता है। तो संचित कफ को निकालने के लिए बमन कर्म कराने का विधान बोला है। कहाँ पर बोला है? बसंत ऋतु में। बसंत ऋतु में बोला गया है पंचकर्म का विधान। क्यों बोला गया? क्योंकि यहाँ संचित कफ होता है, अगर ये ढीला पड़ जाएगा तो अनेक जठराग्नि मंद हो जाएगी, जठराग्नि मंद हो जाएगी तो अनेक प्रकार के व्याधि उत्पन्न होंगी। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट जठराग्नि का। आप जठराग्नि को पकड़ लीजिए, उसको मंद होने से रोकिए, ऑटोमेटिक कोई व्याधि नहीं होगा। अगर मंद हो गई तो क्या होगा? अनेक प्रकार की व्याधियां उत्पन्न होंगी। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको जठराग्नि का जो कॉन्सेप्ट है समझ में आया होगा। जठराग्नि को पकड़ के चलना है Ritucharya में, किसको पकड़ना है? जठराग्नि को पकड़ना है। कहाँ तीव्र है, कहाँ पर मंद हो रही है, मंद हो रही है तो क्यों हो रही है, इस तरह की बातें आपको क्लियर कट कर देंगी। आगे आपको हम लोग बात करते हैं कि बसंत ऋतु में त्याज्य आहार विहार। तो यहाँ पर देख रहे होंगे चरक ने क्लियर कट बोला है कि इस बसंत ऋतु में क्या-क्या चीज़ें खा नहीं खानी चाहिए और कौन-कौन से कर्म नहीं करना चाहिए, जिसको विहार बोलते हैं। तो यहाँ पर चरक ने क्या बोल रहे हैं कि क्या नहीं खाना चाहिए, तो उन्होंने बोला है बसंत ऋतु में गुरु, गुरु आहार, और उसके बाद उन्होंने अम्ल, अम्ल द्रव्य से युक्त जो आहार होना चाहिए उसका सेवन नहीं करना चाहिए। और स्निग्ध, स्निग्ध आहार का सेवन नहीं करना चाहिए। इन तीनों का सेवन नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए इसको हम लोग क्लियर करेंगे। साथ ही साथ क्या होता है, इसमें दिवा स्वप्न निषेध है। दिवा स्वप्न, दिवा स्वप्न नहीं करना चाहिए। दिन में शयन नहीं, दिवा स्वप्न मतलब दिन में सोना नहीं चाहिए। बसंत ऋतु में दिन में सोने से मना किया गया है। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर क्यों गुरु आहार, अम्ल आहार और स्निग्ध आहार नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देख रहे थे कि बसंत ऋतु में क्या हो रहा था कि जो संचित कफ हेमंत ऋतु में था वो क्या हो रहा था, ढीला हो रहा है, सूर्य की किरणों से ढीला हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ढीला हो जा रहा है, ढीला होने की वजह से जठराग्नि मंद हो जा रही है। जब यहाँ पर जठराग्नि मंद है, मंद जठराग्नि है, तो आप गुरु अम्ल स्निग्ध आहार लेंगे तो क्या होगा, व्याधियां तो उत्पन्न होंगी। इसलिए बोला है गुरु आहार, अम्ल आहार, स्निग्ध आहार का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि एमसीक्यू में बनता है कि दिवा स्वप्न किस ऋतु में नहीं करना चाहिए, बसंत ऋतु में। इसका हम लोग अलग से बता देंगे। तो ये चीज़ें आप देख रहे होंगे। उसके बाद देखिए कि क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, इसके बारे में नेक्स्ट हेडिंग है सी कि बसंत ऋतु में आहार विहार। इसके बाद देखेंगे कि बसंत ऋतु में सेवनी आहार विहार अर्थात क्या क्या चीज़ खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए। एक बात ध्यान दीजिएगा बच्चों, किसी भी कॉन्सेप्ट को डेवलप करने में थोड़ा टाइम लेता है, इसलिए हमारा जो लेक्चर है जो पाँच से सात मिनट में कंप्लीट होना चाहिए, लेकिन ये आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग रहा है। लेकिन गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको इस पूरे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा और आप अपने आप एनालिसिस कर सकते हो कि ऐसा क्यों बोला गया है। तो आप अपने दिमाग का प्रयोग करके, मतलब आप एक बार पढ़ के पूरी बातें याद रख सकते हैं, दूसरे को समझा दीजिए, आपका वो कॉन्सेप्ट हो गया। तो देखेंगे कि क्या खाने पीने की बात चरक ने कही है, तो उन्होंने बोला है कि यहाँ पर क्या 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 बोला है कि व्यायाम करने की बात की है। व्यायाम देखेंगे, व्यायाम करने को बोला है। साथ ही साथ उन्होंने बोला कि उबटन लगवाइए, उबटन, उबटन का प्रयोग बोला है। और बोला है कि मलमूत्र त्यागने के बाद, मल मूत्र त्याग के बाद जो है गुनगुने जल का प्रयोग, गुनगुने जल का प्रयोग बोला है, गुनगुने जल का प्रयोग बोला है। साथ ही साथ बोला है क्या चीज़ें, जौ है, गेहूं है, जौ है, गेहूं है इत्यादि का सेवन बोला है। और साथ में क्या बोला है, उन्होंने बोला है कि खरगोश, काला हिरण, लावा बटेर, खरगोश, कुछ मांस बोला ये लघु होते हैं, खरगोश, काला हिरण, लावा, बटेर के मांस का सेवन बोला है। तो मांस ये लघु होता है, ठीक है ना, चिंता मत करिए, लघु होता है। तो यहाँ पर जठराग्नि मंद होती है, तो इसलिए यहाँ पर इस तरह की चीज़ें बोली गई है। जो मांस होते हैं ये लघु होते हैं, इसलिए यहाँ पर बोला गया है। उसके साथ साथ देखेंगे कि उन्होंने यहाँ पर ये बोला है मैथुन कर्म को भी बोला है, मैथुन कर्म को भी बोला है। और मैथुन का मतलब कि स्त्री सेवन, स्त्री सेवन की बात भी बोली है। जबकि आप इससे पहले देख रहे थे कि जो हेमंत ऋतु शिशिर ऋतु में यथेष्ट मैथुन की बात कर रहे थे, जितनी इच्छा शक्ति हो, जितनी शक्ति हो उतनी बात की गई थी, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा कम की बात की गई है। मैथुन अर्थात और उपवन, उपवन मतलब बगीचे, बगीचे में घूमना चाहिए, क्योंकि क्या होता है बसंत ऋतु क्या होती है, स्प्रिंग सीजन होती है, गुलाबी ऋतु होती है, तो यहाँ पर घूमने फिरने की बात कही है। तो और साथ ही साथ इसमें एक और पॉइंट ध्यान दीजिएगा कि सिधु और माध्विक, ये शराब की बात की है, सिधु मदिरा की बात की है, सिधु और माध्विक, माध्विक ये मदिरा के भेद हैं, ये दोनों क्या है, मदिरा। सिधु और माध्विक मदिरा का सेवन बोला गया है। तो इस तरह से ये हम लोग का लेक्चर कंप्लीट होता है। उम्मीद है वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही साथ वीडियो पे कमेंट भी ज़रूर करें, जिससे कि हमें भी हमारा मनोबल बढ़ता रहे, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।